Hello everyone, welcome to Magnet Brains Competition. मैं शांतनु आपका reasoning मेंटोर आ गया हूं। आज बहुत खुश हूं क्योंकि आज से शुरू हो रही है reasoning की लॉजिकल reasoning कहानी। भाई लॉजिकल reasoning, लॉजिकल reasoning का सबसे पहला टॉपिक लेके आ चुका हूं, that is assumption, statement and assumption, कथन एवं पूर्व धारणाएं। भैया सुन लो, सबसे ज्यादा अगर आपको परेशानी, डाउट, दुविधा है तो वो इसी में होती है। सबसे ज्यादा डाउट होते हैं भाई इसमें, और कहा भी जाता है कि यार इसका कोई 100% परफेक्शन नहीं आता, लेकिन आज इस क्लास के बाद सारी परफेक्शन आपको आने वाली है, क्योंकि मैं आपके सामने कुछ ऐसे बेहतरीन ट्रिक्स बताऊंगा कि इस टॉपिक का तो फोबिया ही खत्म हो जाएगा। तो पूरा सेशन देखना बच्चों, पूरा सेशन देख लेना भाई। और आप अगर मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो भैया अभी तक कर क्या रहे हो, जाओ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो। Magnet Brains Competition ये एकमात्र इंडिया का ऐसा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है एजुकेशनल जो आपको क्वालिटी कंटेंट के साथ फ्री एजुकेशन देता है। तो आप पूरा सेशन देखिए और बिल्कुल फ्री में देखिए, आपको पूरा सिलेबस reasoning का मिल जाएगा भाई, पूरा सिलेबस। आप बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट लेवल तैयारी कर रहे हैं, यूपीएससी तैयारी कर रहे हैं, कोई भी तैयारी कर रहे हैं कंपटीशन की, बस याद रखना Magnet Brains Competition, ये नाम याद रखना, क्योंकि यही एक ऐसा आपको, अ, प्लेटफॉर्म मिलेगा जहां पे हम आपको प्रीलिम्स के प्रीलिम्स मेंस के भी सेशंस कराएंगे भाई, और वो भी फ्री फ्री फ्री, कोई पैसा आपसे चार्ज नहीं करेंगे भाई। तो बने रहो हमारे साथ। statement and assumption की बात करें भाई, तो statement and assumption होता क्या है? पहला बड़ा क्वेश्चन, what is assumption क्या है भाई? ऐसे तोते उड़े रहते हैं जब आपके सामने कोई क्वेश्चन आता है, किसका अजम्पशन का क्वेश्चन आता है। और याद रखना ये एक ऐसा टॉपिक है जो भारत के हर एग्जाम में आता है, चाहे एग्जाम बहुत बड़ा हो, चाहे वो एग्जाम बहुत छोटा हो, चाहे एग्जाम बहुत ज्यादा छोटा हो, ये टॉपिक आपको बड़े सारे नंबर देता है भाई। याद रखना बैंकिंग के मेंस तक में बड़े बड़े लेवल पे क्वेश्चंस आता है। आज की जो क्लास है ना, इंट्रोडक्शन क्लास है। इंट्रोडक्शन मतलब मैं आपको बताऊंगा that what is assumption, कैसे करते हैं भाई, क्या तरीका होता है, कैसे इसको अप्रोच करते हैं। तो चलिए भाई शुरू करते हैं आज की क्लास को। पहला क्वेश्चन, what is assumption, क्या होता है अजम्पशन, क्या होती है पूर्व धारणाएं, कैसे करते हैं इन अजम्पशंस को भाई। तो चलिए शुरुआत से शुरू करते हैं। अजम्पशन का मतलब एक तरह से कह सकते हैं मान्यताएं भी होता है, अजम्पशन का मतलब कह सकते हैं पूर्व धारणाएं भी होती हैं, ठीक है। तो नाम में ही इसकी कहानी छिपी हुई है। अगर मैं हिंदी में लिखता हूं पूर्व धारणाएं, अगर मैं हिंदी में लिखता हूं बेटा क्या लिखता हूं, <clears throat> पूर्व धारणाएं, ठीक है, पूर्व धारणाएं। मेरी बात बहुत ध्यान से सुनिएगा। पूर्व धारणाएं मतलब क्या? नाम में ही बहुत सारी कहानी छुपी होती है भाई, याद रखना। कहते हैं कि जिनको नाम पता है वो बहुत कुछ कर लेते हैं, और बिना किसी कारण के कोई नाम किसी का नहीं रखा जाता। पूर्व मतलब क्या होता है? पहले। पूर्व मतलब क्या होता है भाई? पहले, बिफोर। और धारणाएं मतलब क्या होता है? थिंकिंग या सोचना। थिंकिंग या सोचना। अगर आप किसी चीज को पहले से ही जाके सोच लेते हैं, किसी भी चीज को अगर हम पहले से ही सोच लेते हैं, दैट इज कॉल्ड अजम्पशन। बहुत प्यारा सा कंसेप्ट है भाई। अब ये कहोगे सर पहले से सोच लेते हैं, हाँ ना। अगर मान लो मैंने कहा कि बाहर बहुत बारिश हो रही, इफ आई से कि it is heavy raining, heavy raining outside the door, अब आपको पता चल गया है कि बाहर बहुत बारिश हो रही है, और अगर बारिश हो रही है तो अब आप, मैंने इतनी बस बोला तो आपके दिमाग में दस तरह की चीजें आएंगी। अच्छा बारिश हो रही है तो तेज हो रही होगी, तो हमको बाहर निकलना है तो छाता लेके निकलना है, रेन कोट पहनना है, तमाम तरह की चीजें, गाड़ी चलाना है तो ये ध्यान रखना, अच्छा वो गड्ढा होगा उसमें जो पानी भर गया होगा उसको बचा के निकालना है, अच्छा वहां ब्रेकर भी तो है थोड़ा उसको भी संभालना है। ये जो चीजें आपके दिमाग में चल रही है ना, ये सब क्या कहलाती हैं? अजम्पशन। मतलब वो चीज अभी वहां तक आप अपने अपने आप को वहां तक पहुंचाए नहीं हो, लेकिन आप पहले से ही उसके बारे में क्या करना शुरू कर दियो, सोचना शुरू कर दियो। तो किसी भी चीज के बारे में जब हम पहले से सोचने लग जाते हैं, that is exactly definition of assumption. पूर्व धारणा की भाई सबसे प्यारी परिभाषा कह सकते हैं कि किसी चीज के बारे में पहले से सोच लेना। अच्छा एक बात बताओ, आप लोग जो हैं, मेरे ख्याल से आप लोगों ने सुना होगा, इंसान की एक बीमारी होती है, इंसान के ब्रेन में या इंसान से रिलेट करके एक बीमारी होती है, जिस बीमारी का नाम होता है स्किज़ोफ्रेनिया। ये एक ऐसी बीमारी होती है जिसमें इंसान क्या करता है, सोचता बहुत है, और कहते हैं कि ये बीमारी अगर इंसान के दिमाग में या इंसान से जुड़ी ना हो तो इंसान इंसान नहीं रहेगा, जानवर कहलाएगा। कारण भी बड़ा साफ है, जानवर और इंसान में बड़ा फर्क होता है। आपको बहुत प्यास लगी है, आपके सामने पानी की बोतल रखी है तो आप जाके बोतल उठा लोगे, अरे तुमको किसने बताया कि बोतल के अंदर जो रखा है वो पानी है? चलो चलो मान लो पता भी चल गया, तुम्हें कैसे पता कि बोतल को एंटी क्लॉकवाइज खोलना है? कैसे पता तुम्हें, कैसे पता कि बॉटल एंटी क्लॉकवाइज ही खुलेगी भाई? कैसे पता? ये सब जो तुमने सोचा, बॉटल उठाने के बाद से ढक्कन खोलने के पहले तक का जो बीच का समय था ना, उसमें तुम्हारे दिमाग ने तुम्हारे हाथ को मैसेज भेजा कि भाई एंटी क्लॉक खुलेगा तभी पानी पियोगे। चलो मैं कह रहा हूं पानी ढक्कन भी खोल दिया, तुम पानी को ऐसे ही करके क्यों पीते हो? तो पानी को ऐसे भी तो पी सकते हो ना, ऐसे भी तो गिरा सकते हो, कान में डाल सकते हो, मुंह के बजाय नाक में डाल सकते हो, आंख में डाल सकते हो, सर पे डाल सकते हो। पानी तो तुम्हें कैसे पता कि तुम्हें पानी जो है वो पीना है, वो मुंह से पीना है? ये सारा कुछ जो आपको पता चलता है, तुम उसके चीजों को करने से पहले ही उसके बारे में सोच लेते हो।
आज तुम बैठ के ही सेशन देख रहे हो क्योंकि तुमने पहले ही आपने सोच लिया कि भाई फ्यूचर में हमारे एग्जाम में ये चीज आएगी, तो तुम पहले से तैयारी कर रहे हो। तुम्हें पता है गवर्नमेंट अगर अभी देखो बहुत सारी सिचुएशन ऐसी होती है, बहुत सारे बारिश के समय में अगर बरसात करें, मानसून की बात करें तो मानसून के आने से पहले ही गवर्नमेंट क्या करती है, चीज़ों को समेटना शुरू करती है, एनडीआरएफ की टीम लगा देती है, बहुत सारी चीज़ें कर देती है। उनको पता है कि मानसून आएगा तो ऐसा हो सकता है, तो उन्होंने आगे का सोच के प्रेजेंट को बना लिया। तो अजम्पशन उसे ही कहते हैं भाई कि जो चीज़ है नहीं हो जाएगी, लेकिन उसके पहले से उसके बारे में सोच के चीज़ों को क्या करना, असेंबल करना, मैनेज करना, अरेंज करना, ठीक है। तो पूर्व धारणा मतलब एक ऐसी बातें, एक ऐसी मान्यताएं जिनको हम पहले से क्या कर लेते हैं, सोच लेते हैं, जान लेते हैं। समझ में आई बात? चलिए, तो अजम्पशन ये हो गया भाई। अब क्वेश्चन में चूंकि सोचना है तो सोचना कैसे है भाई आपको, जो आपके यहां पे क्वेश्चन कैसे आएंगे, जैसे बात करूं मैं अगर आपके सामने क्वेश्चन लाने की, देखो भाई पहले तो ऑप्शन के बारे में जिक्र कर लेते हैं। ऑप्शन बताऊं उसके पहले मैं बताता हूं आपको, यहां पे ना आपके सामने एक स्टेटमेंट आएगा, एक आपके सामने क्या आएगा, कथन आएगा। क्या आएगा बेटा, एक आपके सामने स्टेटमेंट आएगा। स्टेटमेंट को आपको पढ़ना है, उसके बाद नीचे कुछ Assumptions दिए जाएंगे। नीचे कुछ क्या दिए जाएंगे, Assumptions यानी पूर्व धारणाएं दी जाएंगी भाई। नीचे आपके सामने कुछ Assumptions दी जाएंगी, पूर्व धारणाएं दी जाएंगी। आपको बस बताना क्या है कि कथन के आधार पे अगर कोई बात कही गई है तो उस बात को क्या सोच के कहा गया होगा। समझना, ये फ्यूचर है, इसको क्या सोच के आपको करना पड़ेगा, ध्यान रखिएगा। तो जैसे ऊपर बोला गया कि आज हमको मार्केट जाना है, ठीक है, टुडे, ठीक है, we will go to the market, okay, आज हम मार्केट जाएंगे, ठीक है, आज हम बाजार जाएंगे या मार्केट जाएंगे, ठीक है, आज हम बाजार जाएंगे, ठीक है। अब जरा सोचो नीचे अजम्पशन क्या दिया जाएगा, बाजार जाएंगे, क्यों बाजार जाएंगे, उसके पीछे जाने के पहले की जो सोच है वही आपका अजम्पशन होगा। उसके बारे में आपने सोच लिया वो आपका क्या कहलाएगा, अजम्पशन कहलाएगा। तो जो भी आपके सामने स्टेटमेंट दिया जाएगा उस स्टेटमेंट के रिस्पेक्ट में आपको Assumptions दिए जाएंगे। कुछ ट्रिक्स बताऊंगा जिनसे क्वेश्चन आप आसानी से पकड़ लोगे, तो वो ट्रिक्स आप देखो और कंसेप्ट क्लियर कर लो। पहले मैं जाने से पहले आपको बताऊं भाई, पांच ऑप्शंस होते हैं जनरली अगर आपके सामने कोई अजम्पशन का क्वेश्चन आ जाए जिसमें दो अजम्पशन आपको दिखाई दें, कथन के बाद दो अजम्पशन होते हैं, दो से ज्यादा अजम्पशन होंगे तो उसके ऑप्शंस अलग दिए जाएंगे भाई। दो अजम्पशन होंगे यहाँ पे, यानी कि वहां पे आपका ये ऑप्शन काम कर जाएगा। पहला ऑप्शन क्या होगा कि only one assumption is implicit. भाई मान लो आपके सामने कोई कथन दिया गया, कथन के बाद उसकी पूर्व धारणाएं दी गई, अजम्पशंस दी गई, ठीक है, अजम्पशंस दी गई। अगर दो अजम्पशन, जनरली दो अजम्पशन दिए जाएंगे तो वहां पे ये ऑप्शन काम करेगा। अगर दो से ज्यादा अजम्पशन होंगे तो आपको अलग से उसके ऑप्शंस दिए जाएंगे। अब मान लो तुमने इस क्वेश्चन को किया, पहले वाले से आंसर आ गया, दूसरे वाले से आंसर नहीं आया, तो आप क्या लगाओगे बेटा? ओनली फर्स्ट, कि पहला वाला अजम्पशन इसका सही है। ओनली सेकंड कब लगाओगे? जब पहले वाले से आंसर ना आए, दूसरे वाले से आंसर आ जाए, ओनली सेकंड लगाओगे। बेसिकली यहाँ पे ऐसा बोला जाएगा। अच्छा, ईदर और कब लगाते हैं? ईदर और कब लगाते हैं भाई? जब याद रखना कि ईदर और बहुत कम चांसेस में लगाते हैं। ईदर और कब लगाते हैं? जब दोनों बातें अपने अपने रूप में क्या हैं, सही हैं, इंडिविजुअली दोनों अपनी अपनी जगह पे सही हैं और दोनों एक ही रिजल्ट निकाल रही, दोनों एक ही रिजल्ट निकाल रही, अलग अलग रिजल्ट निकालेंगे तो बोथ होता है। अगर दोनों से एक ही चीज मतलब निकल के आ रहा, दोनों का अर्थ एक ही निकल के आ रहा है, तो वहां पे ईदर और के लिए आप जा सकते हैं ऑप्शन नंबर थ्री। ध्यान रखना, ये ऑप्शन नंबर पहला था, ये ऑप्शन नंबर दूसरा था, ये ऑप्शन नंबर तीसरा था, ठीक है। ईदर और याद रखिएगा, ईदर और कब लगता है? जब दोनों अपनी अपनी जगह पे सही हैं और दोनों से सेम रिजल्ट बन के आ रहा हो। सेम मतलब इंडिविजुअली अलग अलग नहीं, दोनों का रिजल्ट एक ही पॉइंट पे आ रहा है, किसी एक ही मुद्दे के दो फाइनल कंक्लूजन हो, तो वहां पे ईदर और के लिए आप जा सकते हैं। अच्छा भाई, नीदर नॉर कब लगाते हैं? जब आंसर निकले ही ना, जब आंसर पहले से भी ना आए दूसरे से भी ना आए, तो वहां पे आंसर क्या लगाओगे आप? ऑप्शन नंबर फोर, ना तो पहला सही ना ही दूसरा। और पांचवा ऑप्शन बेटा बोथ, यानी दोनों ही सही हो। ध्यान रखना, दोनों ही सही हों, लेकिन लेकिन दोनों दो चीजों के सेटिस्फाई करके रिजल्ट दे, दोनों के दो अलग अलग मुद्दे हों जिससे वो रिजल्ट निकाल के दे रहे हो। ईदर और कब लगाते हैं? जब दोनों सेम रिजल्ट पे जा रहा है। सेम रिजल्ट मतलब क्या होता है कि अगर मान लीजिए पहले वाले ने कोई रिजल्ट निकाला और दूसरा वाला उसी रिजल्ट को जस्टिफाई कर दिया या उसी रिजल्ट को सेटिस्फाई कर दिया, तो आपका इधर और लगता है। और बोथ में दोनों के अलग अलग सेपरेटली दोनों क्या होंगे? सही होंगे। दोनों अलग अलग तरीके से, मतलब दोनों ही अपने आप में क्या निकाल के देंगे भाई? अर्थ निकाल के देंगे किसी चीज की, तो वो हमारा बोथ में जाएगा। और एक अच्छी बात बताऊं आपको, बहुत रेयर चांसेस में यहाँ पे आपका इधर और लगता है, जनरली यहाँ पे बोथ मतलब बोथ ही जाता है, ठीक है। दोनों का सब्जेक्ट एक हो, आप ऐसे भी मान लो, इसमें आप कैसे कह सकते हो कि दोनों का सब्जेक्ट सेम हो, ठीक है, और वहां पे सब्जेक्ट सेम ना हो, अलग अलग हो, लेकिन रिजल्ट दोनों सही निकाल के दे रहे हो, ठीक है ना। तो बहुत कम चांसेस है कि इधर और आता है, यहाँ पे जनरली बोथ से ही क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, ठीक है। इसके कुछ बेसिक रूल्स होते हैं भाई, क्वेश्चन देखने के बाद ना उन रूल्स पे काम करना है। देखा रूल्स क्या क्या है, देखो जरा पढ़ो यहाँ पे रूल्स क्या है। ये देखो इतने रूल्स हैं, छह सात रूल है, और एक आध रूल्स मैं आपको डेवलप करके यहाँ पे दे दूंगा भाई, एक आध रूल और मैं डेवलप करके यहाँ पे दे दूंगा, बहुत ध्यान से देखना है इसको। इंग्लिश में है, हिंदी में बता दे रहा हूं मैं आपको, ठीक है।
ठीक है, ध्यान रखना। आप चाहो तो पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो। जैसे कोई क्वेश्चन आपके सामने आएगा ना, जैसे ही कोई क्वेश्चन आए, मैं पहले समझाने जा रहा हूँ, बहुत ध्यान से मेरी बात सुनिएगा। जैसे ही कोई क्वेश्चन आपके सामने आए तो पहले तो ये देखना कि कथन और निष्कर्ष, कथन और पूर्व धारणा जो है उनके बीच में कोई लिंक है क्या। There must be link between statement and assumption. कथन और पूर्व धारणा के मध्य एक लिंक होना चाहिए बेटा। लिंक मतलब समझ रहे हो, अगर ऊपर का मुद्दा पॉलिटिक्स का है तो नीचे भी पॉलिटिक्स होना चाहिए। अगर ऊपर का मुद्दा, अ, क्रिकेट स्पोर्ट का है तो नीचे भी स्पोर्ट की बात होनी चाहिए। ऊपर का मुद्दा अगर कहीं घूमने जाने से है तो नीचे के मुद्दे भी बात भी घूमने जाने से होगा। याद रखना, अगर ऊपर वाली बात पे ही नी-, नीचे अजम्पशन उसी से रिलेट करता नहीं दिया गया तो गलत होगा। तो पहला रूल याद रखना कि there must be link between statement and assumptions, मतलब लिंक होना बड़ा जरूरी। लिंक नहीं हुआ कुछ भी बोला जाएगा गलत हो जाएगा, ठीक है, पहली चीज। अच्छा एक बात बताओ, जाहिर सी बात है इंसान सो, भाई इस टॉपिक के अंदर आपको क्या करना है, बेसिकली आपको इस टॉपिक के अंदर सोचना है। आपको इस टॉपिक के अंदर क्या करना है बच्चों, सोचना है। क्या करना है, सोचना। अब सोचता इस इंसान कब के लिए, पास्ट का कभी नहीं सोचते हम, हम प्रेजेंट का नहीं सोचते, हम किसका सोचते हैं, फ्यूचर का। भाई अगर मैंने कहा कि तुम अभी यहाँ क्यों पढ़ रहे हो, क्योंकि तुमने फ्यूचर सोचा है कि मुझे अपने जॉब लगानी है, जॉब लगाने के बाद मुझे अपनी फैमिली को सब कुछ टेक केयर करना है, तो ये जो फ्यूचर की सोच के प्रेजेंट में काम करते हैं ना, इसी को अजम्पशन कहते हैं। तो यहाँ पे कोई भी क्वेश्चन आएगा ना, उस क्वेश्चन को कहाँ लेके जाओगे आप, फ्यूचर में। We will think all the statements in future, कि अगर कोई बात बोली गई तो उसका भविष्य में क्या हो सकता है। याद रखना, अजम्पशन के बारे में बात करेंगे तो भविष्य में ही जाके सोचते हैं। सोचना is a part of future. हम कभी भी पास्ट का नहीं सोचते, हम कभी भी प्रेजेंट का नहीं सोचते। भाई ये तो है ना, फ्यूचर के बारे में बात करते हैं। और जब फ्यूचर के बारे में बात करेंगे भाई तो बहुत सिंपल सी बात है कि future is always belongs to what, क्या, थिंकिंग पे। आप जो भी कुछ सोचते हैं वो फ्यूचर पे रहता है, कभी भी प्रेजेंट पे नहीं रहता। पॉइंट टू बी नोटेड, ध्यान रखना इस चीज को। तो कोई भी स्टेटमेंट आएगा उसको कहां ले जाके सोचोगे, फ्यूचर में। अगर ऐसा हुआ है तो क्यों ऐसा हुआ है, उसको आगे ले जाओगे, इसका रिजल्ट क्या हो सकता है, ठीक है ना। नेक्स्ट, अब एक जो बताने जा रहा हूं ये तीसरा रूल सबसे इंपॉर्टेंट है भाई, सुन लो। ये तीसरा रूल जो है ना वो सबसे इंपॉर्टेंट है बच्चा लोग। तीसरा रूल सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि we will solve all the statements with addition of why. ये देखो मैंने हाईलाइट भी करा था, हाईलाइट भी बहुत अच्छे से करा था। In the last of a statement. Generally जब किसी क्वेश्चन में आप फंस जाओ तो उसके समझ नहीं आ रहा कैसे करें कैसे करें, तो उस स्टेटमेंट के लास्ट में ना ये वाई शब्द लगा देना। जैसे आज मैं बारिश में स्कूल नहीं गया स्टेटमेंट, तो उसमें लास्ट में तुमने लगा दिया क्यों, क्यों नहीं गया।
आज बारिश में मैं स्कूल नहीं गया, तो उसके लास्ट में तुमने क्या लगा दिया, क्यों, क्यों नहीं गया। अब उस क्यों का जवाब ढूंढ लो, ऑप्शन में मिल गया तो आंसर आ जाएगा। ध्यान रखना, one of the best method, किसी भी अजम्पशन पूर्व धारणा वाले क्वेश्चन में अगर कथन के लास्ट में क्या आ जाए भाई, क्यों शब्द लगा दोगे तो आपका आंसर मिल जाएगा आपको। याद रखना, मैंने कहा ना आज मैं बारिश में स्कूल नहीं गया, क्यों, उस क्यों का जवाब दे दो। समझ में आई बात? उस क्यों का जवाब ढूंढ लो, ऑप्शन में दिख रहा तो आपका आंसर हो जाएगा। समझ में आई बात? बहुत ही साधारण सी कही गई बात है, बहुत ही सिंपल सा स्टेटमेंट है कि क्यों का जवाब ढूंढोगे रिजल्ट आपके सामने होगा, ठीक है ना, परफेक्टली फाइन। अब आ जाता है किस पे बेटा, फोर्थ पे। कोई भी पूर्व धारणा, कोई भी अजम्पशन ऐसा आ जाए जिसके अंदर ओनली शब्द आ जाए, एनी आ जाए, ईच आ जाए, एवरी आ जाए। ये देखो हिंदी में केवल, कोई, प्रत्येक या सभी, इनमें से कोई भी वर्ड आ जाए, one of these word comes in assumption, इनमें से कोई भी पूर्व धारणा आ जाए तो जनरली वो अजम्पशन क्या होगा, गलत हो जाएगा। ध्यान रखना, ये बहुत ही प्यारा सेगमेंट है और ये सिर्फ यही नहीं, लॉजिकल reasoning के किसी भी टॉपिक में ये रूल लग जाएगा। और बताऊं एक बात आपको अच्छी सी, तो स-, अच्छा एक और बात यहाँ पे, एक और शब्द आप लिख लेना, एक और शब्द यहां मैं लिख दे रहा हूं बेटा, एवरी के बाद एक और शब्द मैं आपको देना चाहूंगा, ऑलवेज। एक और शब्द देना चाहूंगा, दैट इज ऑलवेज, ठीक है। ये ऑलवेज मतलब क्या होगा, हमेशा। सबसे ज्यादा अगर कोई क्वेश्चन में कोई वर्ड आता है तो एक तो ओनली आता है आपका खूब सारा और एक ऑलवेज आता है। ये दोनों शब्द कहीं भी आपको दिखाई दे, याद रखना वो कंक्लूजन सीधे सीधे गलत काट दोगे, सीधे सीधे गलत काट दोगे। हाँ, स्पेशल केसेस हुए तो बात अलग है, स्पेशल केसेस में ये हमेशा सही होगा। कैसा, जैसे मैंने कहा सूरज केवल पूरब से निकलेगा, ये कभी गलत नहीं हो सकता, स्पेशल केस है। समझ में आई बात, स्पेशल केस है, ये हमेशा आपका दाहिना राइट हैंड होगा, this is always your right hand, तो ये बिल्कुल सही है, यूनिवर्सल ट्रू है भाई कि आपका ये क्या होगा, राइट हैंड होगा। तो याद रखना यूनिवर्सल केसेस को छोड़ दें तो बाकी ये ओनली कहीं भी आ जाए तो ये क्या होगा, गलत होगा। मान लो मैंने कहा कि आपको जाना है कहाँ पे, आ, आपको जाना है कश्मीर, तो मैंने कहा कश्मीर जाने के लिए आ, मध्य प्रदेश से केवल एक रास्ता है, गलत हो जाएगा। ओनली वर्ड आ गया, गलत हो गया। केवल एक रास्ता थोड़ी है यार, बड़े सारे रास्ते होंगे। तो याद रखना कहीं भी ओनली आ जाए, एनी आ जाए, ईच आ जाए, एवरी आ जाए या फिर ऑलवेज, हमेशा, इनमें से कोई भी वर्ड अगर किसी क्वेश्चन में आ गया तो जनरली वो क्वेश्चन क्या होगा, रॉन्ग होगा। इस पॉइंट को याद रखना, वो क्वेश्चन जो होगा वो क्या होगा, रॉन्ग होगा। पॉइंट समझते चलना, रूल लिखते चलना भाई। अब आ जाओ नेक्स्ट पे। अगर कोई बात ऐसी हो जिसमें गवर्नमेंट का इंटरप्शन हो, गवर्नमेंट ऑर्डर हो, गवर्नमेंट सजेशन हो, गवर्नमेंट की कोई नोटिस हो, गवर्नमेंट की कोई रिक्वेस्ट हो, तो उसको हमेशा याद रखिएगा, वो हमेशा ऑलवेज फॉलो, ये हमेशा मान्य होगी बेटा।
अगर कभी भी सरकार ने आपसे रिक्वेस्ट करी, आपको कोई आदेश दिया, आपको कोई सजेशन आपसे लेना चाहे या कुछ भी नोटिस लगा दी, तो आप उसको हाँ ना नहीं कहेंगे। अगर मान लो, वो अलग बात है कि एक्सेप्शनल केसेस में हम भारत वाले हैं, हम मानते नहीं बात को, लेकिन अगर रेड लाइट जल गई तो रेड लाइट का मतलब इनडायरेक्टली हमको गवर्नमेंट ने एक इशारा कर दिया, ट्रैफिक पुलिस ने, मतलब गवर्नमेंट हमको एक इशारा कर दिया कि आपको रुकना, लेकिन कई लोग फिर भी निकल जाते हैं। अब निकले उसके बाद उनका एक्सीडेंट हो गया तो उसके जिम्मेदार गवर्नमेंट नहीं होती, उसके जिम्मेदार वो खुद होते हैं, क्योंकि नियम के हिसाब से कहा जाता है क्या कि रेड लाइट का मतलब रुकना है। अब जैसे बोला गया है कि बाइक चलाते समय हेलमेट का इस्तेमाल करें, बहुत कम लोग करते हैं, पुलिस के डर से करते हैं, वैसे करना नहीं चाहते, बाल बिगड़ जाते हैं, ऐसा उनको लगता है बाल बिगड़ जाते हैं। लेकिन ध्यान रखना, सुरक्षा से आप खिलवाड़ करते हैं। भाई पुलिस या सरकार हमसे क्यों कहती है कि हेलमेट लगाइए, कार चलाते हैं तो सीट बेल्ट लगाइए, कभी भी ड्रिंक करके ड्राइव ना करिए, उसके ऊपर कितने सारे चालान बनाती है, उनको शौक थोड़ी आपसे पैसे लेने का, वो तो चाहते हैं कि आप पहनो भाई। चलो ठीक है, सरकार के आदेश के अनुसार आप नहीं पहनते तो हमारे डर से पहनो, तो लोग मारे डर के पहनते हैं। मैं नोटिस करता हूं कि लोग पहनेंगे, पुलिस गई हेलमेट निकाल के रख लेंगे। ये जो चीज़ें हैं वो बहुत बड़ा खिलवाड़ है। अब मान लो कहीं अनफॉर्चुनेटली आपका एक्सीडेंट हो गया और आपको पता होगा सबसे सेंसिटिव पार्ट बॉडी का ये होता है, ये पार्ट हमारा सबसे सेंसिटिव होता है। अगर इसमें कुछ बहुत भारी डैमेज हुआ तो चांसेस बचने के बहुत कम है। हाथ पैर टूटेगा फिर भी एक बार आप जिंदा रह सकते हो, लेकिन ये जो सेक्शन होता है यहाँ पे अगर चीज़ें खराब हुई तो पूरी कहानी बिगड़ जाती है। इसलिए याद रखना कि सरकार की कोई भी नोटिस है, कोई भी आदेश है, कोई भी रिक्वेस्ट है, उसको आप मानिए। गवर्नमेंट ने शुरू शुरू में कोविड के टाइम पे कितना रिक्वेस्ट करा था कि आप घरों में रहें, डिस्टेंस मेंटेन करें, बाहर ना निकलें, लेकिन जनता कहाँ सुन रही। उसके बाद वैक्सीनेशन के लिए कितनी रिक्वेस्ट करी, कितने लोग उस पर कितनी अफवाहें उड़ा दिए, पॉलिटिकल पार्टीज कितने ज़्यादा अफवाहें लेके चली कि ऐसा हो रहा वैसा हो रहा। लेकिन सोचो अंत में आप हमने कराया ना तो थोड़ा सा काफ़ी हद तक वो आराम है कि नहीं। जिस हिसाब से वो माहौल आया था, कभी किसी ने सोचा था कि पूरा भारत बंद होगा, ट्रेनें भारत में कभी बंद होंगी, लेकिन इस पूरे कोरोना ने सबको हिला के रख दिया। और यहाँ पे हम गवर्नमेंट के आदेश को बहुत लोग थे जो क्या कर रहे थे, नेग्लिजिबल लेकर चल रहे थे, उनको नकार रहे थे। तो याद रखना अगर कोई ऐसा स्टेटमेंट आपके सामने आ जाए जिसमें गवर्नमेंट की बात हो, गवर्नमेंट का ऑर्डर हो, सजेशन हो, नोटिस हो, रिक्वेस्ट हो, वो हमेशा फॉलो होगी, बशर्ते उसका लिंक होना चाहिए बेटा। लिंक का मतलब ऊपर मुद्दे से लिंक होना चाहिए। ऊपर मुद्दा अगर ये नहीं गवर्नमेंट का है तो नीचे बात अगर कुछ और बोली गई तो गलत माना जाएगा। लेकिन याद रखना ये पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। गवर्नमेंट ऑर्डर हो गया, ठीक है, सजेशंस, नोटिस, रिक्वेस्ट हमेशा फॉलो, ठीक है ना। अच्छा आगे देखो ध्यान से, आगे पहले मैं सातवां बताता हूं आपको, फिर छठवां बताऊंगा कि नेगेटिव स्टेट अजम्पशन हमेशा क्या होगा, नॉट एप्लीकेबल होगा। नेगेटिव अजम्पशन जो होगा वो नॉट एप्लीकेबल होगा, मतलब क्या कि अगर आप कुछ सोचने के बाद या कुछ पढ़ने के बाद या कुछ देखने के बाद नेगेटिव थॉट में आते हैं तो हमेशा गलत होगा। जैसे मान लो आप कुछ भी करते हो, जैसे मान लो आपसे किसी ने कहा कि आपका दिमाग कहता है या आप किसी ने आपसे कहा भाई बिजनेस कर ले, आपसे क्या बोला कि यार काम करे हो तुम, क्यों इतना परेशान हो रहे हो अपने जॉब को लेके, तुम बिजनेस कर लो। तो तुम्हारे दिमाग में ख्याल है अच्छा बिजनेस करेंगे नुकसान हो गया, तो आपके दिमाग में तुरंत नेगेटिव ख्याल आ गया, तो वो गलत माने जाएंगे। क्योंकि एक ह्यूमन टेंडेंसी की बात करें तो कोई भी चीज़ अगर अप्रोच करो आप तो उसको पॉजिटिवली अप्रोच एक्सेप्टेबल होता है, नेगेटिव नहीं होता। हालांकि हमारी थॉट प्रोसेस दो होती हैं, पॉजिटिव भी होती हैं, नेगेटिव भी होती है, लेकिन हमेशा याद रखना है कि जब हम सोचेंगे तो नेगेटिव इंपैक्ट वाली चीज़ें गलत मानी जाएंगी, हमेशा पॉजिटिव को ही माना जाएगा। तो याद रखना कि अगर आप नेगेटिव लेके जा रहे हैं किसी चीज़ को ज़बरदस्ती, नेगेटिव का मतलब ये नहीं कि अजम्पशन में कोई बात नॉट लगा आ गया तो गलत हो गया, सेंस अगर नेगेटिव आ रहा, सेंस अगर नेगेटिव आ रहा किसी अजम्पशन का तो वो गलत माना जाएगा। और दूसरी और अंतिम चीज़ बेटा, हमेशा जो है ना वो कथन के आसपास रह के सोचना है और हमेशा स्टेटमेंट के अगेंस्ट नहीं सोचना है। स्टेटमेंट के अगेंस्ट जाके सोचोगे गलत होगा, और आसपास रह के सोचना मतलब क्या, सोचने वाली बात है तो आप तो कुछ भी सोच लोगे, इंसान तो कहेगा ना हमारे हिसाब से कुछ भी हो सकता है। तो याद रखना आपको think around the statement, statement के बहुत दूर जाके नहीं सोचोगे आप। समझ में आई बात? तो कुछ ये बड़े शानदार से रूल्स है बेटा, जिनमें अगर मैं सबसे इंपॉर्टेंट की बात करूं तो ये वाला रूल याद रखना। कोई भी क्वेश्चन आपके सामने आ जाए उसके लास्ट में वाई लगा दो, क्यों, और उसके बाद उसको सॉल्व करो, आप नोटिस करोगे कि आपका वो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। याद रखना पांच नंबर का टॉपिक है ये और भारत के किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। और ये आपके लिए बहुत बड़ी बात हो जाएगी अगर आपके सामने कोई भी टॉपिक आ जाए जो सिर्फ और सिर्फ किस पे फोकस्ड हो, आपके लॉजिक पर। तो ये रूल्स बड़े काम आएंगे भाई, इनको अच्छे से आप लिख लेना। हिंदी और इंग्लिश में मैंने एक्सप्लेन कर दिया आपके सामने, तो इन्हीं पॉइंट से हम अपना क्वेश्चन करेंगे। तो चलिए जरा शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन, देखते हैं आपके हिसाब से क्या सही है क्या गलत है। पहला क्वेश्चन देखिए जरा सा, ये रहा पहला क्वेश्चन, ध्यान से पढ़िए जरा इसको। यहां पे सिर्फ आप अपने लॉजिक पर आंसर दे सकते हैं, यहां कोई पेन when copy वॉपी की जरूरत नहीं पड़ती। सुनो जरा, पढ़ो जरा क्या था। पहला क्वेश्चन है, बिल्कुल बेसिक लेवल लेके चल रहे हैं, बनाओ जरा। If you trouble me I will slap you, a mother warn her child. अगर अगर यहां पर तुम मुझे परेशान करोगे तो मैं तुम्हें एक थप्पड़ मारूंगी। एक मां ने अपने बच्चे को चेतावनी दी भाई, एक मां ने अपने बच्चे को चेतावनी दे दी भाई। चेतावनी क्या दे दी है कि अगर तुम मुझे परेशान करोगे तो मैं तुम्हें एक थप्पड़ मारूंगी। अब इस पे अजम्पशन क्या बन सकता है, इस पे क्या पूर्व धारणाएं बन सकती हैं? पहला कि with the warning the child may stop troubling her, मतलब इस चेतावनी के बाद हो सकता है बच्चा अपनी मां को परेशान करना बंद कर दे। दूसरा, सभी बच्चे मूल रूप से नटखट होते हैं, all the childrens are basically naughty. अब आपको क्या लग रहा है इसमें से क्या सही होगा? तो मुझे नहीं पता इस क्वेश्चन का आंसर मैं क्या निकालूंगा, मुझे नहीं लगता है कि इस क्वेश्चन का आंसर मैं क्या निकालूंगा। मुझे ऐसा लगता है कि जब मैं क्वेश्चन करूंगा तो मेरे सामने सिर्फ एक ही चीज होगी कि स्टेटमेंट। स्टेटमेंट हमेशा 100% ट्रू माना जाएगा बेटा। स्टेटमेंट को हमेशा ट्रू मानेंगे, सही मानेंगे। अगर तुम मुझे परेशान करते हो तो मैं तुम्हें एक थप्पड़ मारूंगी, एक मम्मी का अपने बच्चे को चेतावनी। अब बड़ा क्वेश्चन कैसे करें, लगा दो इसके लास्ट में क्यों। एक मां ने बच्चे को इतना क्यों बोला, why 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 why. Question के लास्ट में क्या लगा दो बेटा, वाई। कभी आप फंस जाओ तो ये बड़ा अच्छा तरीका होता है। अब ऐसा क्यों कहा मम्मी ने, क्योंकि मम्मी बहुत तंग हो चुकी थी, मम्मी बहुत इरिटेट हो चुकी थी। अब मम्मी देखो, मम्मी लोग जल्दी वार्निंग वार्निंग देती नहीं भाई। अगर मम्मी ने वार्निंग दे डाली मतलब सीरियस मैटर हो गया था। तो बच्चे को उन्होंने बोला कि अब मैं तुम्हें थप्पड़ मारूंगी, तो मम्मी बहुत चिड़ी हुई थी। तो मम्मी एक्चुअली क्या चाहती थी, ऐसा उन्होंने क्यों बोला, क्योंकि मम्मी चाहती थी कि सच में बच्चा परेशान करना उनको बंद कर दे। और पहला Assumption देखो वही है कि हो सकता है इस चेतावनी के बाद बच्चा अपनी माँ को परेशान करना बंद करे, बिल्कुल, क्योंकि मम्मी का इंटेंशन ही यही था। अब तुम कहोगे सर ऐसा भी तो हो सकता है ना बंद करे, बिल्कुल, लेकिन ध्यान रखना यहां पर, यहां पर एक शब्द आया है चेतावनी, जिसको कहेंगे वार्निंग। आप चाहे तो रूल्स में ये वाला पार्ट भी लिख सकते हैं कि वार्निंग कहीं भी आ जाए, वार्निंग कभी भी आ जाए बेटा, वार्निंग को एक्सेप्ट ही करना, ठीक है। वार्निंग को एक्सेप्ट करना होता है, वार्निंग को आप हटा नहीं सकते, याद रखिएगा। तो कहीं भी अगर वार्निंग वर्ड आ जाए ना, जैसे मान लो सपोज आप सुबह सुबह सो रहे थे और मैंने आपके साथ प्रैंक करने की कोशिश की, मैंने आपको एक बार फोन लगाया और आपने जैसे ही फोन उठाया मैंने कहा कि अब बाहर निकलेगा तुझे गोली मार दूंगा, और फोन काट दिया। अब तुम एकदम हड़बड़ा के उठ गए। मान ला तुमने कि यार हो सकता है किसी ने प्रैंक किया और कुछ किया, लेकिन तुम्हारे दिमाग में एक डर है, वार्निंग था बेटा। अब उसके बाद जैसे तुम बाहर निकलोगे तुम्हारी नजरें हमेशा आसपास अगल बगल वालों के, भाई कोई दिख तो नहीं रहा, और कोई ध्यान से तुमको देखते हुए ऐसे आगे आएगा तुम डर से जाओगे, भागने की कोशिश करोगे, वहां से अपने आप को अवॉइड कराओगे, हटाओगे। क्यों? क्योंकि तुम्हारे दिमाग में एक साइकोलॉजिकल फैक्ट बैठ चुका है, मुझे किसी ने धमकी दी थी। तो चेतावनी एक ऐसा वर्ड है, एक ऐसा नेगेटिव वर्ड है जिसको लोग पॉजिटिवली लेते हैं। पॉजिटिव मतलब उसको कभी भी डिनाई नहीं करते हैं भाई, ध्यान रखना। तो याद रखना ये क्वेश्चन में जो चेतावनी आ गया, अगर यहाँ पे मम्मी बच्चे को रिक्वेस्ट करती, अगर रिक्वेस्ट आता तो शायद ये गलत होता और शायद गलत माना जाता, क्योंकि हो सकता है मम्मा ने रिक्वेस्ट करी हो अगर, तो मम्मी अगर रिक्वेस्ट कर रही भाई, मम्मा अगर तुम्हारी रिक्वेस्ट करेगी बेटा प्लीज मान जा, अगर एक टीचर क्लास में रिक्वेस्ट कर रहा कि बेटा प्लीज शांत हो जाओ, शांत हो जाओ, तो शायद बच्चा लाइटली, अरे ठीक है, लाइटली ले जाओ उस बात को। लेकिन अगर टीचर की आंखें लाल है, डंडा लेके खड़ा हो गया, शांत हो जा नहीं हाथ पैर तोड़ दूंगा, अब तुम उनकी वार्निंग को एक्सेप्ट कर लोगे, ठीक है ना। तो वार्निंग आ गया, इस वजह से पहला वाला बिल्कुल सही है। और मम्मी यही चाह रही है, इस क्यों का जवाब मिल गया मुझे कि मम्मी चाह रही कि बच्चा परेशान करना बंद कर दे, फर्स्ट वाला बिल्कुल सही था। सेकंड, ऑल बच्चे, ऑल बच्चे मतलब all the childrens are basically naughty, तो यहां पे सभी बच्चों की बात की गई है क्या?
क्वेश्चन में क्या सभी बच्चों की बात की गई है? क्वेश्चन में तो कॉन्वर्सेशन चल रहा है एक माँ और बच्चे का, उनकी बात हो रही है, स्टेटमेंट से डायरेक्टली लिंक ही नहीं बचा। और अगर लिंक नहीं बनेगा तो फर्स्ट वाला तो बिल्कुल राइट, सेकंड वाला रॉन्ग है बेटा, तो इसका आंसर क्या आएगा? ओनली फर्स्ट फॉलो, केवल पहला वाला सही है। समझ में आई बात? केवल पहला वाला सही है, इसका आंसर आ चुका है। देखो इस तरह से क्वेश्चन को सोचते हैं, आसान क्वेश्चन से लेके चल रहा हूं ताकि आप क्वेश्चन को समझ पाओ। लो एक और ट्राई करो जरा, नेक्स्ट एक और ट्राई करो, नेक्स्ट। ये देखो हिंदी में देख लो, इंग्लिश में देख लो, जिसमें देखना देख लो आप, इसमें जल्दी देखो जरा। I have not received telephone bill for nine months in spite of several complaint. बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई। A telephone customer's letter to the editor of a daily, daily, ठीक है, क्या बोला गया यहाँ पे? कोई एक न्यूज़पेपर कह सकते हैं, यहाँ पे न्यूज़पेपर वाला है, उसके पास ये इंफॉर्मेशन आई है भाई। एक एक ग्राहक ने शिकायत कही है कि भाई मेरे नौ महीने लगातार बिल मांगने के बाद भी मुझे बिल नहीं मिला, नहीं मिल रहा, बिल ही नहीं दे रहे यार। तो अब इस पे क्या अजम्पशन हो सकता है, जरा सोचो, थिंक अबाउट इट, सोचो जरा सा, इसका आंसर निकालो क्या होगा। ठीक है भाई, चलिए अब इसका आंसर क्या हो जाएगा। I have not receive a telephone bill. भाई कहानी कुछ ऐसी है ना कि एक ग्राहक ने दैनिक संपादक के आ, किसी दैनिक, मतलब दैनिक मतलब समझ रहे हो, कोई एक न्यूज़पेपर एडिटर है, उसको टेलीफोन ग्राहक का एक पत्र पहुंचता है। तो भाई इसमें क्या होता है, क्वेश्चन कहा गया है कि नौ महीने से टेलीफोन बिल नहीं मिला उसको, बावजूद इसके कि उसने कई शिकायत कर दी। अजम्पशन ऐसा क्यों? प्रत्येक ग्राहक को टेलीफोन कंपनी से नियमित रूप से बिल प्राप्त करने का अधिकार है। भाई अधिकार है, ये बात तो सही है, ये बात तो बिल्कुल सही है कि यहां पर सभी ग्राहकों को अधिकार है, यहां पे उसको बिल प्राप्त नहीं हुआ। ठीक है, दूसरा पढ़ते हैं जरा सा। ग्राहक की शिकायतें उन सेवाओं में खराबी की ओर इशारा करती हैं जिन्हें ठीक किए जाने की उम्मीद है। ये बात भी बिल्कुल सही कही जा रही है यहाँ पे। भाई सिंपल सी बात है, यहाँ पे लापरवाही तो हुई है, लापरवाही तो प्रॉपर हुई है। ऐसा क्यों हुआ है? क्योंकि <clears throat> ऐसा वो क्यों मतलब कह रहा है, क्यों ऐसा उसने पत्र लिखा है, क्यों ऐसा बोला है? क्योंकि उसका अधिकार है भाई, बिल लेने का उसका पूरा अधिकार है। तो इस क्यों का जवाब तो ये बिल्कुल सही था, पहला वाला सही है। और दूसरा, ग्राहक की शिकायतें उन सेवाओं में खराबी की ओर इशारा करती है जिसे ठीक किए जाने की उम्मीद है। यहां पर भी बात सही है भाई, आप शिकायत करेंगे तभी तो उस पर चीजें क्या होंगी, अमल होंगी, उस पर बात होगी, और बात होगी तभी तो जाके लोग क्या करेंगे, उस पर प्रॉपर काम करेंगे। तो इसका आंसर क्या आएगा, बोथ फॉलो आ जाएगा भाई, दोनों के दोनों सही हैं।
Both should be implicit. अब जरा ध्यान देने वाली बात यहाँ पे ये है कि 9 महीने से लगातार शिकायत कर रहा, मतलब वहाँ खराबी है, डिपार्टमेंट में कुछ तो गड़बड़ी है, उसको प्रॉपर बिल नहीं मिल रहा, और अगर प्रॉपर बिल नहीं मिल रहा है तो ऑब्वियस सी बात है शिकायत करेगा तभी तो उस पर क्या होगा, बार बार लोगों की नज़रें जाएंगी, और नज़रें अगर जाएंगी तो चांसेस तो बढ़ेंगे ना कि उसको क्या करेंगे, कुछ उसमें ठीक किए जा सकते हैं, और बिल प्राप्त करना तो अधिकार है ना उसका। तो ये दोनों ही बातें अपने आप में क्या है, बिल्कुल सही है, स्टेटमेंट को सेटिस्फाई कर रहे हैं भाई। ध्यान रखना, सोचने को तो हम कुछ भी सोच सकते हैं, लेकिन स्टेटमेंट के रिस्पेक्ट में सोचना है इसको, ठीक है ना। चलिए आंसर आ जाइए, नेक्स्ट पे आ जाते हैं, देखो क्या है अगला, क्या है। <clears throat> बहुत प्यारा क्वेश्चन ये भी है, ध्यान से पढ़ो इस क्वेश्चन को। Case of food poisoning due to consumption of liquor are increasing in rural areas. भाई ग्रामीण इलाकों में शराब के सेवन से फूड पॉइजनिंग के मामले बढ़ते जा रहे हैं। भाई बहुत बड़ा केस बन गया। ऐसा क्यों हो रहा, ऐसा क्यों हो रहा भाई, क्यों? तो शराब पीने वालों का प्रतिशत ग्रामीण क्षेत्रों में अधिक है। भाई ग्रामीण क्षेत्रों में अधिक है, चलो होल्ड पे रखते हैं, जरा दूसरा पढ़ लेते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में अवैध रूप से नकली शराब की कई दुकानें हैं कि देयर आर मैनी अनऑथराइज्ड यहाँ पे spurious liquor shops in the rural areas. भाई यहाँ पर अनऑथराइज्ड लिकर शॉप है नहीं है, इसके बारे में कुछ नहीं बताया गया। शॉप का जिक्र नहीं हो रहा है, जिक्र हो रहा है फूड पॉइजनिंग के केसेस बढ़ गए भाई, इसका मतलब कंजम्पशन ज़्यादा होगा ना भाई, लोग ज़्यादा लिकर पी रहे होंगे। अब लिकर पी रहे हैं उसके लिए दुकानें ज़्यादा हैं या कम है उससे फ़र्क नहीं पड़ता, दुकान कम है तब भी लोग खरीदेंगे, एक दुकान से खरीदेंगे, दुकान ज़्यादा है तो ज़्यादा दुकानों से खरीदेंगे। और ज़रा सोचने वाली बात है, अनऑथराइज यहाँ पर लिकर शॉप्स रूरल एरियाज में ज़्यादा है, मतलब इतनी ज़्यादा, मतलब कितनी ज़्यादा है। और यहाँ पर दुकानों का रिलेशन नहीं है, लोगों को फूड पॉइजनिंग लिकर से हो रहा, तो इसका मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोग क्या कर रहे हैं भाई, उसका इस्तेमाल कर रहे हैं, लिकर पी रहे हैं। तो ऑब्वियस सी बात है शराब पीने वालों का जो परसेंटेज है ग्रामीण क्षेत्रों में ज़्यादा होगा भाई, ज़्यादातर लोग पी रहे होंगे और पी रहे हैं तो अभी तो उनको क्या हो रहा है, फूड पॉइजनिंग के केसेस बढ़ते जा रहे हैं। और कहानी कुछ ऐसी है कि ये केसेस बढ़ रहे हैं, इंक्रीजिंग है, बढ़ रहे हैं, मतलब जाहिर सी बात है कि पहले दो थे, फिर दस हुए, फिर पचास हुए, फिर सौ हुए, फिर हजार हुए, और ये बढ़ रहे हैं, मतलब कंजम्पशन ज़्यादा लोग कर रहे हैं, परसेंटेज लोगों का क्या है ज़्यादा, जितने ज़्यादा लोग पियेंगे सबको पॉइजनिंग हो रही। तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा, ओनली फर्स्ट फॉलो, पहला वाला सही है, सेकंड वाला गलत हो जाएगा। इसका बड़ा कारण है क्योंकि यहाँ पर दुकानों का कोई जिक्र नहीं किया गया, अवैध शराब की दुकानें ज़रूरी नहीं है, कितनी है कितनी नहीं है, ऐसा कुछ स्टेटमेंट आपसे नहीं चाह रहा। क्यों का जवाब हमको मिल गया कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग पी रहे हैं तो ऑब्वियसली बात है फूड पॉइजनिंग बढ़ रहा है ना, तो क्यों का सटीक जवाब हमको मिला फर्स्ट वाले में, तो इसका आंसर क्या आएगा, ओनली फर्स्ट फॉलो भाई आ जाएगा। लो नेक्स्ट अगला ट्राई करो। हाँ क्या बोला गया इस क्वेश्चन में, जरा पढ़ लें इसको, जरा पढ़ लेते हैं।
बड़ा प्यारा क्वेश्चन ये भी है भाई, और थोड़ा सा डिटेक्टिव वाली फीलिंग आती है जब आप अजम्पशन पढ़ते हो ना, तो यहाँ पे मजा आता है। ये देखो, एक किसी फ्लैट के कोई इकलौती निवासी था, उसकी हत्या की जांच के लिए पुलिस ने घरेलू नौकर, बहुमंजिला इमारत के चौकीदार और लिफ्ट मैन से पूरा पूछताछ की। जनरली ऐसा ही होता है। तो to investigate the murder of the lone resident of a flat, the police interrogate the domestic servant, the watchman of the multi-stories building and the liftman. भाई ये लोग तो वहां रहते रहते हैं, तो उनसे पूछताछ पुलिस की, क्यों भाई ऐसा क्यों किया, क्योंकि जाहिर सी बात है उनको पता है कि इनसे काफी हद तक काफी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाती है। तो पहला क्या बोला गया, the domestic servant, watchman and the liftman can give a clue about the suspected murder. बिल्कुल दे सकते हैं, बिल्कुल दे सकते हैं भाई। ऐसा क्यों? क्योंकि उनको हो सकता है कुछ पता चल जाए, कुछ जानकारी मिल जाए। भाई जो जितना करीब है उतना ज़्यादा जानकारी रखेगा ना भाई, जो उनके यहाँ काम कर रहा है देख रहा होगा क्या है, कैसा माहौल चल रहा है, जो लिफ्ट में है उनको डेली आते जाते देख रहा है, जो चौकीदार है उनको प्रॉपर वॉच आउट कर रहा है, तो उनसे हो सकता है कुछ ना कुछ क्लू मिल जाए। तो पहला वाला तो बिल्कुल सही था भाई, पहला वाला तो बिल्कुल क्या है, सही हो जाएगा। दूसरा, ऐसे generally in such cases the persons known that the resident are directly और इनडायरेक्टली इन्वॉल्व इन the murder. हो सकता है भाई, ये बात भी सही है, ये बात भी तो सही है ना, <coughs> सॉरी, ये बात भी तो सही है कि आमतौर पर आमतौर पर ऐसे मामलों में निवासी को जानने वाले व्यक्तियों पे प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से हत्या में शामिल होने की गुंजाइश बढ़ जाती है। तो बिल्कुल हाँ भाई, देखो कोई अननोन आके आपको मार के नहीं जाता। अगर किसी को किसी की डेथ में इन्वॉल्वमेंट आप अभी तक देखेंगे ना, तो उनके कोई क्लोज रिलेटिव या उनके रिलेटिव ही है जो उसमें इन्वॉल्व होते हैं। ऐसे कोई किसी को कैसे जान के आके मार देगा? तो इसका आंसर क्या आएगा भाई, फर्स्ट एंड सेकंड बोथ। भाई दोनों सही है। आप नोटिस करना इधर और अभी तक नहीं आया और आएगा भी नहीं। ज्यादातर आंसर इसमें बोथ में या फिर बाकी में आता है, इधर और के चांसेस यहाँ पे कम होते हैं, ठीक है ना। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। सोचना है भाई, सोचना है सबको। ये देखो आगे, यहां देखो, पढ़ो अच्छे से क्वेश्चन पढ़ो पहले क्या है, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ो भाई, बहुत अच्छे से पढ़ो। क्या बोला गया, in view of the violence violent situation due to students agitations, the state government has decided to close down all the educational institutions in the state for two week with immediate effect. भाई देखो क्या हुआ, छात्रों के आंदोलन के कारण हिंसक स्थिति को देखते हुए राज्य सरकार ने राज्य के सभी शिक्षण संस्थानों को तत्काल प्रभाव से दो हफ्ते के लिए बंद करने का आदेश दिया। भाई दो हफ्ते तक कॉलेजेस नहीं चलेंगे क्योंकि गवर्नमेंट का पूरा पूरा मुद्दा था कि ये हिंसा जो भड़क सकती है बहुत बड़े लेवल पे, वो कहीं ना कहीं क्या होगी, शांत होगी। तो यहाँ पे बोला गया दो हफ्ते बाद छात्रों का आंदोलन शांत हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, शायद इसीलिए ये डिसीजन लिया गया है कि दो हफ्ते तक अगर वो क्या करेंगे, बिल्कुल माहौल शांत रहेगा। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ शांत हो ही जाएगा, लेकिन हाँ अभी जो हालात हो रहे थे वो माहौल तो एटलीस्ट नहीं होगा। तो पहला वाला तो बिल्कुल सही है कि यहाँ पे द स्टूडेंट्स एगिएशन में सबसाइड आफ्टर टू वीक्स, बिल्कुल ये सही हो सकता है। दूसरा पढ़ो कि the students may not find a place to come further and continue agitation after the closure of the educational institutions, के शैक्षणिक संस्थानों के बंद होने के बाद छात्रों को आगे आने और आंदोलन जारी रखने के लिए जगह नहीं मिल सकती है। ये बात उतनी हंड्रेड परसेंट हजम नहीं हो रही भाई, जिसको आंदोलन करना होगा रोड पे करेगा। अभी देखो यहाँ पे आंदोलन की बात अगर करें तो अग्निपथ वाली देख लो बात, रेलवे स्टेशन पे कर दिया, समझ में आई बात। तो यहां पर ये जो बात बोली गई कि उनको जगह नहीं मिलेगी, ये बात बिल्कुल नेगेटिव इंपैक्ट में बात हो रही है। भाई जगह क्यों नहीं मिलेगी, वो कहीं भी आंदोलन कर सकते हैं अगर मूड में आ जाए, करने के आ जाए, तो ये बात गलत है। तो इसका आंसर एग्जैक्टली देखा जाए तो क्या आएगा, ओनली फर्स्ट फॉलो, केवल पहला वाला अजम्पशन जो है बिल्कुल क्या है, सही है। सेकंड क्यों गलत हो गया, समझ में आई बात? सेकंड में आया, समझ में आई बात क्यों मिल सकता? सेकंड तो बिल्कुल डायरेक्टली यहाँ पे गलत हो जाएगा। नेक्स्ट आ जाओ भाई, देखो अगला, हाँ अगला क्वेश्चन देखा जरा से क्या होगा। देखो सारे के सारे क्वेश्चन, ये इंट्रोडक्शन पार्ट है भाई, इसमें मेंस वाले क्वेश्चन के लिए मैं एक अलग सेशन लेके आऊंगा अजम्पशन का, जिसमें सिर्फ मेंस का स्टैंडर्ड होगा। मैं इसको कह सकता हूं कि बैंकिंग के प्री लेवल, प्री लेवल का है, या फिर देखा जाए तो बाकी दूसरे एग्जाम को टारगेट करके ये क्वेश्चंस आपको दिए जा सकते हैं कि एक्स एयरलाइन ने क्या किया। The X airline has decided to increase the passenger for fare by 15% with immediate effect. कोई एक एयरलाइन बेटा है, क्या नाम उसका, एक्स है, इसने तत्काल प्रभाव से यात्री किराए में 15% की वृद्धि करने का निर्णय लिया है। 15% का इंक्रीमेंट करने का क्या लिया है भाई, डिसीजन ले लिया है, ठीक है। अब इस पे अजम्पशन क्या है, नंबर वन कि एक्स एयरलाइन की सीटों की मांग किराए में बढ़ोतरी के बाद भी अपरिवर्तित रह सकती है। The demand for a seats of X airline may remain unchanged even after the hike of fare. कि दाम बढ़ाने के बाद भी हो सकता है डिमांड उनकी जैसी की तैसी पड़ी हो। ये बताओ सही या गलत? पेट्रोल का एग्जाम्पल ले लो भाई, पेट्रोल के दाम इतने हाइक हुए, डिमांड कमी नहीं हुई, गाड़ियां बिकना बंद हो गई क्या? नहीं, डिमांड उतनी ही चल रही, गाड़ियां उतनी ही लोग खरीद रहे हैं। पेट्रोल के दाम अभी एक सौ सात आठ दस बारह पंद्रह बीस हैं, या उठा के कर दो उनको दो सौ, गाड़ियां खरीदी जाएंगी, डिमांड में कमी नहीं आएगी भाई, क्योंकि उनसे जो सर्विसेज मिल रही हैं वो सर्विसेज यहाँ पे प्रॉपर आपको मिलेंगी। तो किराया अगर 15% बढ़ गया तो लोग कोई बहुत दिक्कत नहीं जाएगी, उतना लोग आराम से क्या करेंगे, करेंगे। भाई घर में अगर खाने वाले तेल की बात करें, जो कुकिंग ऑयल है, दाम बढ़ गया, सारी चीज़ें बढ़ रही हैं, लोग खा रहे हैं ना, मर थोड़ी रहे हैं, खा तो रहे, कैसे भी करके खा रहे हैं, लेकिन खा रहे हैं। तो यार पैसे बढ़ जाने से डिमांड में बहुत फर्क नहीं पड़ेगा। तो फर्स्ट वाला तो बिल्कुल सही था, बिल्कुल सही था। और दूसरा कि other airline company में also hike the passenger fares की अन्य एयरलाइन कंपनियां भी यात्री किराए में बढ़ोतरी कर सकती। बेटा बाकियों का कोई जिक्र नहीं है, बाकियों का कोई जिक्र स्टेटमेंट पे नहीं। यहाँ पे एक स्पेसिफिक एक्स एयरलाइन की बात कर रहे हैं, बाकी करेंगे नहीं करेंगे हमें नहीं पता। इसके बारे में कंफर्म रिलेशन ना होने के कारण, लिंक ना होने के कारण पहला वाला जो है हमारा गलत हो जाएगा, सॉरी सही हो जाएगा। सेकंड वाला हमारा क्या होगा, गलत। तो आंसर क्या आएगा इसका, ओनली फर्स्ट। ठीक है भाई, चलो इसको सॉल्व कर लेते हैं, बना लेते हैं बढ़िया से। आंसर बड़ा ही क्लियर था इसका, बन गया। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या होगा भाई, देखो जरा सा आगे पढ़ो क्या था यहाँ पे। बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है ये, और ये क्वेश्चन हालांकि आया हुआ एग्जाम का क्वेश्चन है, और देखते हैं इसका आंसर आप कैसे बना लेते हैं। Unemployment allowance should be given to all unemployed Indian youth above 18 year of age. मतलब 18 साल से अधिक आयु के सभी बेरोजगार भारतीय युवाओं को बेरोजगारी भत्ता दिया जाना चाहिए। यह तो बिल्कुल डेडिकेटेड है आपके ऊपर, बिल्कुल इस पे तो आप गलती कर ही नहीं सकते। ठीक है, अब इसने क्या बोला है कि 18 साल से जितने ज़्यादा के लोग हैं, बेरोजगार हैं, भारतीय युवा हैं, उनको अनएम्प्लॉयमेंट कह सकते हैं भाई साहब, अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस दिया जाना चाहिए। क्या ये बात अग्री करोगे तो आपको कि हाँ सर बिल्कुल सही है। अच्छा क्यों ऐसा करना चाहिए, क्यों, क्यों का जवाब ढूंढो। पहला कि भारत में बेरोजगार युवा है जिन्हें आर्थिक मदद की जरूरत है, बिल्कुल यार ये बात तो सही है, तो फर्स्ट वाला तो बिल्कुल सही भाई। बहुत सारे ऐसे यूथ हैं जिनके पास क्या है, वो पैसे से मात खा जा रहा है, हालांकि अमाउंट बहुत कम होता है, लेकिन इस अमाउंट से कहीं ना कहीं वो फॉर्म भर सकते हैं, बाकी चीज़ें जो हैं वो कर सकते हैं। तो इसका आंसर क्या आएगा, फर्स्ट वाला तो सही है। दूसरा, the government has sufficient fund to provide allowance to all unemployment youth, कि सरकार के पास युवाओं को भत्ता देने के लिए बहुत अच्छा खासा धन है। भाई इसके बारे में तो कोई इंफॉर्मेशन नहीं, धन है उनके पास, उनके पास पैसे हैं, उनके पास पैसे नहीं है, फंड्स हैं नहीं है, डजेंट मैटर। हमारा मुद्दा कुछ और है, हमारा मुद्दा है उनको बेरोजगारी भत्ता दिया जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि उस क्यों का जवाब ढूंढो। क्यों का जवाब ये थोड़ी कि उनके पास भत्ता है इसलिए दे देंगे, क्यों का जवाब ये कि सरकार के पास पैसा है तो दे देंगे, ये कोई क्यों का जवाब नहीं। क्यों का जवाब है कि भारत में बेरोजगार युवा हैं जिन्हें कहीं ना कहीं फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो यहाँ पे जो पहली लाइन बोली गई, there are unemployment youth in India who needs monetary support, तो भाई ये बात तो सही है। इस क्यों का जवाब पहले में दिख रहा कि उनके सच में ज़रूरत है, इसीलिए तो शायद ये चीज़ें हो रही हैं। सरकार के पास पैसा ज़्यादा है क्या कि बांट दें, लो बांट दो, ले बांट दें, नहीं, गलत हो जाएगा। ठीक है भाई, तो इसका आंसर क्या आएगा, ओनली फर्स्ट फॉलो। ठीक है भाई, तो I wish आपको सेशन अच्छा लगा हो यार। देखो बहुत डेप्थ में जाके नहीं सोचना होता है, बहुत ज़्यादा डेप्थ में जाके सोचोगे तो फंस जाओगे। उम्मीद है कि आपको ये कंसेप्ट वाला सेशन समझ में आया, ये रूल समझ में आ गए, करना कैसे समझ में आ गया। बाकी प्रैक्टिस आप ज़रूर करिएगा और इसके कुछ अच्छे और एडवांस क्वेश्चंस भी मैं लेके एक सेशन आऊंगा जो स्पेशली डेडिकेटेड होंगे मेंस के लिए, क्योंकि मेंस का पूरा फॉर्मेट अलग है भाई। मेंस में पाँच पाँच छः छः पैराग्राफ के क्वेश्चंस आते हैं, तो ये थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन बन के आता है, उसके लिए एक अलग से सेशन में लेके आऊंगा। और ये सारे सेशंस आप हमारे कहाँ से देख सकते हैं भाई, मैग्नेट ब्रेन्स के ऑफिशियली साइट पे आप जाइए, वहाँ पे जाएंगे, लिंक ओपन करेंगे जब मैग्नेट ब्रेन्स की, तो आपके सामने कुछ ऐसा, आपके सामने पूरा पूरा वो आ जाएगा, क्या इंटरफेस आ जाएगा, जहां पे आपको जाना है। नीचे बैंक एसएससी पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जितने एग्जाम्स होते हैं सभी के प्रॉपर आपके सामने प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी। आप उसमें जाइए, प्रॉपर सेशंस को देखिए। जैसे आपने IBPS PO पूरा कंप्लीट reasoning का सिलेबस देखना है आपको, तो आप गए और उस पर आप नोटिस करेंगे, जैसे ही उसको ओपन करेंगे पूरा का पूरा सेशन देखो आ जाएगा, ऐसा पूरा सेशन आ जाएगा। आप किसी भी एक सेशन को क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही आप नोटिस करेंगे कि आपके सामने सेशंस डायरेक्टली चलने लग जाएंगे। आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं, यूट्यूब पे भी नहीं जाना, डायरेक्टली वो सेशंस आपको मिल जाएंगे। और आपको यहीं से अगर नेक्स्ट पे जाना है तो आप यहीं से नेक्स्ट करिए। ये सब कुछ ध्यान रखिएगा, आपको मैग्नेट ब्रेन्स फ्री में दे रहा है सर। <clears throat> 100% फ्री एजुकेशन सिर्फ देने वाला एकमात्र संस्थान ऑनलाइन प्लेटफॉर्म मैग्नेट ब्रेन्स है। तो याद रखना, मैग्नेट ब्रेन्स के कॉम्पिटेटिव चैनल पे जिस पे आप ये सेशन देख रहे हैं, जल्दी से जाइए, जितना ज़्यादा हो सके सब्सक्राइब करिए, करवाइए, क्योंकि ये सब कुछ याद रखना, आपको कोई फीस नहीं देना। आप कहीं किसी दूसरे शहर में जाके पैसा देके पढ़ने की टेंशन मत लीजिए, आपको फीस की टेंशन है, वहाँ जाके रहना है, वहाँ खाना है, सर्वाइव करना है, ये सब भूल जाओ। घर पे बैठो, इंटरनेट पैक कराओ और बैठ के हमारे सेशंस आप प्रॉपर देखो। ये सब कुछ फ्री है, हम सिर्फ प्री तक का साथ नहीं देंगे, मेंस भी पढ़ाएंगे, इंटरव्यू तक आपको प्रॉपर आपकी जॉब लगा के छोड़ेंगे। तो बने रहो। सेशन अच्छा लगा हो, सीखा आपने कुछ हो तो लाइक कर देना यार, शेयर कर देना सेशन को जितना शेयर कर पाओ। यही तो हमारी गुरुदक्षिणा आपसे, और एक गुरु एक शिष्य से अगर गुरुदक्षिणा कुछ मांगता है तो शिष्य का कर्तव्य बनता है कि वो गुरुदक्षिणा उसको दे। ठीक है, तो मिलते हैं अगली क्लास में एक और अमेजिंग सेशन के साथ। तब तक ख्याल रखिए और खूब पढ़ाई करिए। Thank you so much guys and जय हिंद।